micro:bit में ultrasonic sensor लगा के ये एक प्रोजेक्ट बनाना सीखते हैं। मान लो कि ये एक गाड़ी है और पीछे एक और गाड़ी या दीवार या कुछ है, और जैसे ही ये गाड़ी रिवर्स करती है और उस ऑब्जेक्ट के पास पहुंचती है तो alarm बज जाता है और वार्निंग लाइट ऑन हो जाती है। गाड़ी ऑब्जेक्ट से कितनी दूर है ये हमें micro:bit में सेंटीमीटर्स में नज़र आ रहा है। जब ये डिस्टेंस 5 सेंटीमीटर से कम हो जाता है तब alarm और वार्निंग लाइट जल जाती है। तो हम सबसे पहले समझते हैं कि ultrasonic sensor जो है वो काम कैसे करता है। तो ultrasonic sensor में ये एक ट्रांसमीटर है जो एक साउंड वेव फेंकता है, और अगर सामने कोई ऑब्जेक्ट होता है तो वो साउंड वेव उससे टकरा के वापस आती है, तो ये जो रिसीवर है उस पर वापस आती है। तो ये बिल्कुल जैसे रडार काम करता है या जैसे चमगादड़ जो हैं वो काम करते हैं, ultrasonic sensor बिल्कुल वैसे ही काम करता है। तो हमारा ये जो ट्रांसमीटर है, मान लो यहाँ पर कोई ऑब्जेक्ट है, तो यहाँ से जो साउंड वेव है वो निकलती है और वो साउंड वेव इस ऑब्जेक्ट से टकराती है और बाउंस होके वापस ये जो है हमारे रिसीवर पे आती है। तो ये हमारा ट्रांसमीटर, ये हमारा रिसीवर, और उसके बाद जो हमारा सिंपल फॉर्मूला होता है कि distance is equal to speed into time, और यहाँ पर ये जो स्पीड है ये साउंड की स्पीड है जो अप्रॉक्सीमेटली 341 मीटर्स पर सेकेंड होती है। तो हम इस फॉर्मूला को अप्लाई करके और इसको 2 से डिवाइड करके, क्योंकि जो टाइम है वो डबल हुआ ना, कि वो साउंड वेव निकली, ऑब्जेक्ट जो था उससे टकराई और वापस आई, तो हम इस फॉर्मूला को लगा के ये जो सेंसर है वो कैलकुलेट कर लेता है कि जो ऑब्जेक्ट है उससे कितना डिस्टेंस है। हमारा ये जो ultrasonic sensor है H C S R zero four, इसमें चार पिन्स हैं। पहली पिन है वी सी सी, यहाँ पर हम पाँच वोल्ट का करंट सप्लाई करेंगे। दूसरी पिन है ट्रिगर जो कि ट्रांसमीटर से कनेक्टेड है। तीसरी पिन है एको जो कि रिसीवर से कनेक्टेड है, और चौथी पिन है ग्राउंड जिसको कि हम अपनी बैटरी के नेगेटिव टर्मिनल से जोड़ेंगे।
तो इसके बाद हम ब्रेडबोर्ड को समझते हैं। हम जो सर्किट बनाएंगे वो ब्रेडबोर्ड पे बनाएंगे। तो ब्रेडबोर्ड में क्या है कि हमारे पास ये जो दो लाइंस हैं, ये प्लस और माइनस, ये पीछे जो है इसमें मेटालिक स्ट्रिप लगी हुई है, तो ये आपस में जितने छेद हैं ये सारे कनेक्टेड हैं प्लस वाले, और वैसे ही जो माइनस है वो भी आपस में इस तरीके से कनेक्टेड है। सेम चीज़ इस तरफ भी है कि ये सारे होल्स आपस में कनेक्टेड हैं और इसमें हम बैटरी से पावर सप्लाई से प्लस जो पॉजिटिव टर्मिनल है उसको जोड़ेंगे, और ये नेगेटिव ये सब भी आपस में कनेक्टेड हैं और यहाँ पर हम बैटरी से नेगेटिव टर्मिनल जोड़ेंगे। और फिर ये जो हॉरिजॉन्टल होल्स हैं जो कि A one, A two, A three, B one, B two, B three इस तरीके से हैं, ये आपस में पीछे की तरफ से एक मेटालिक स्ट्रिप से ऐसे ऐसे जुड़े हुए हैं। यानी कि अगर हम कोई चीज़ को यहाँ कनेक्ट करते हैं ए वन में और हम बी वन में कनेक्ट करते हैं तो वो जो है वो आपस में कनेक्टेड हैं। जैसे कि आप दो तार लेके अगर ऐसे ऐसे करके जोड़ते तो वो करने के बदले हम यहाँ पर अगर दो तार लेके जोड़ते हैं, इस किस्म के जंपर केबल्स हैं जिनको हम यूज़ करेंगे। तो अगर मान लो कि ये आ, कोई मोटर से ये तार आ रहा था और मैं इसको ए वन में जोड़ रहा था और उसके बाद मैं कोई और चीज़ इसको ई वन में जोड़ रहा था, तो अब ये ए वन और ई वन जो हैं ये आपस में कनेक्टेड हैं। और इसी तरीके से अगर ये पॉजिटिव बैटरी से सप्लाई आ रही थी यहाँ पर और उसको मैं यहाँ से जोड़ रहा था, ये आपस में कनेक्टेड हैं। और अगर मैं इसको यहाँ से जोड़ के for example E five E four पे दे रहा हूँ, तो अब जो बाकी हैं A four, B four, C four, D four, इनमें भी यहाँ से पॉजिटिव जो बैटरी टर्मिनल से पॉजिटिव आ रहा था वो अब ये आपस में कनेक्टेड है। तो ब्रेडबोर्ड को हम यूज़ करते हैं रादर दैन कि हम तारों को मोड़ मोड़ के जोड़ें, हम ब्रेडबोर्ड यूज़ करके उनको ज़्यादा एलिगेंट तरीके से जोड़ते हैं। तो मैं यहाँ पर सबसे पहले जो हमारा ultrasonic sensor है उसको लगा रहा हूँ। तो उसमें हमारे पास यहाँ ग्राउंड, एको, ट्रिगर और वीसीसी इस तरीके से ये पिन्स थी। तो मैं इनको अगर यहाँ डाल रहा हूँ ए लेट्स से 12 ऑनवर्ड्स, तो ए 12, 13, 14, 15 में हमने ये लगाया। और इसके बाद अगर हम हम ये वायर्स ले रहे हैं तो अभी मैंने आ, काम चलाने के लिए क्या किया है कि इस तरफ ये जो वायर है ये क्रोकोडाइल क्लिप है इसमें इस तरफ, और मैंने इसमें अभी टेम्परेरीली इसको मैंने इंसुलेट नहीं किया है, पर मैंने इस वायर में दूसरी तरफ एक ये जंपर वायर की पुश पिन लगा दी है। तो अगर अब मैं येलो से यहाँ पे कनेक्ट कर रहा हूँ जो हमारा एको था, तो एको हमारा चल रहा था 14 पर, तो मैं यहाँ पर 14 पे इससे, इससे जुड़े हुए मैं यहाँ कहीं पर भी लगाऊंगा तो ये आपस में कनेक्टेड हैं, तो मैं यहाँ पर दिखाने के लिए यहाँ लगा रहा हूँ। तो ये येलो हमारा जो है ये एको से कनेक्टेड हो गया है, एको वाली जो पिन थी ultrasonic sensor की उससे कनेक्ट हो गया है। उसके बाद मैं वाइट सेम, अ, एक वायर ले रहा हूँ और इसको मैं ट्रिगर से कनेक्ट कर रहा हूँ। उसके बाद मैं कन्वेंशन फॉलो कर रहा हूँ। कन्वेंशन नॉर्मली कहती है कि जो, अ, रेड है वो, अ, वीसीसी वोल्टेज का है, तो यहाँ जो हमारी वीसीसी की पिन थी उससे मैं ये रेड को कनेक्ट कर रहा हूँ। और अगेन कन्वेंशन कहती है आप कोई भी वायर किसी भी कलर का यूज़ कर सकते हैं, बट कन्वेंशन कहती है कि ब्लैक है ग्राउंड, तो मैं जो यहाँ पे ग्राउंड की पिन थी वो हमारे नंबर 15 ए फिफ्टीन पर थी, तो मैं यहाँ पर ई फिफ्टीन पे ग्राउंड डाल रहा हूँ। तो इस तरीके से अब हमारे को ये जो चार पिन्स हैं ये हमारा, अ, ultrasonic sensor यहाँ लग गया और हमारे को ये ultrasonic sensor से जुड़ी हुई हमारी चार जो वायर्स हैं वो मिल गई। इसके बाद मैं एक ये बैटरी पैक ले रहा हूँ और ये जो हमारा ultrasonic sensor है ये 5 वोल्ट से चलता है, तो मैं यहाँ पे केवल 3, अ, जो सेल्स हैं वो लगा रहा हूँ ताकि ये टोटल 4.5 वोल्ट हमें यहाँ पर मिले। और इसको सर्किट पूरा करने के लिए मैं चौथी सेल लगाने के बदले इसका केवल सर्किट पूरा करने के लिए जंपर वायर लगा रहा हूँ ताकि यहाँ हमारा ये बैटरी पैक जो है ये अब प्रॉपरली फंक्शनल हो गया है। तो इस बैटरी पैक से हमारे पास ये दो वायर्स आ रहे हैं। तो जैसा मैंने समझाया था कि हम अगर इनको यहाँ कहीं पर भी प्लस में दे देते हैं तो अब इस पूरी जो ये प्लस की स्ट्रिप है इसमें हमारे पास बैटरी से पॉजिटिव साइड जो है वो कनेक्ट हो गई है। और वैसे ही अगर मैं बैटरी की नेगेटिव टर्मिनल को यहाँ नेगेटिव पे कहीं भी दे देता हूँ, तो मैं यहाँ दे रहा हूँ, तो अब जो है ये जो पूरी नेगेटिव वर्टिकल नेगेटिव थी इन ये सब कुछ नेगेटिव से कनेक्ट हो गया है। तो अगर मैं एक्चुअली मैं यहाँ पर एलिगेटर क्लिप के बदले मैं यहाँ पे एलिगेटर क्लिप के बदले इसको सेंसर को यहाँ जो सेंसर से जो वीसीसी था उसको मैं यहाँ से अब मैं यहाँ कहीं पर भी अगर रेड वाले में डालूंगा तो ये जो हमारा सेंसर है वो बैटरी के पॉजिटिव टर्मिनल से कनेक्ट हो गया। वैसे ही मैं एलिगेटर वायर के बदले दोनों तरफ एक जंपर केबल डाल रहा हूँ। आप किसी भी कलर का वायर यूज़ कर सकते हैं, पर केवल कन्वेंशन जो है वो ब्लैक कहती है, तो मैं ब्लैक कर रहा हूँ क्योंकि फिर ना याद रहता है कि ब्लैक जो मेरे थे वो सारे ग्राउंड थे और रेड जो थे वो सारे वोल्टेज के वायर थे। तो अगर हो आपके पास जंपर केबल ठीक कलर्स के, तो बाद में जो है वो परेशानी से बचने के लिए आप कन्वेंशन फॉलो कर सकते हैं। फिर मैं ये micro:bit ले रहा हूँ और micro:bit में येलो जो हमारा था एको, उसको मैं नंबर टू, ये G P I O pins हैं, यानी general purpose input output pins, इसमें मैं नंबर टू पे डाल रहा हूँ। और वाइट जो हमारा ट्रिगर था उसको मैं पिन नंबर वन पे डाल रहा हूँ। उसके बाद हमारे को micro:bit को के ग्राउंड को भी इसके ग्राउंड से जोड़ना है, तो मैं यहाँ पर micro:bit के ग्राउंड पर, ग्राउंड पिन पर एक ब्लैक कलर का ये वायर लगा रहा हूँ और इसको भी मैं हमारे जो हमने ग्राउंड का बनाया है उस पे डाल रहा हूँ। तो ये इस तरीके से इसकी वायरिंग कंप्लीट हो गई है। इसके बाद हम प्रोग्राम लिख के ट्राई कर सकते हैं कि हमारा ये सेंसर ठीक काम कर रहा है कि नहीं। तो मैं MakeCode dot microbit dot org में जाके न्यू प्रोजेक्ट सिलेक्ट कर रहा हूँ और यहाँ पर इसका नाम दे रहा हूँ ultrasonic sensor टेस्टिंग। यहाँ पर हम सेटिंग्स में जाके यहाँ एक्सटेंशन चूज़ करेंगे और यहाँ पर हम सोनार ढूंढ रहे हैं एक्सटेंशन। तो ये सोनार एक्सटेंशन को हम इसमें अपना प्रोग्रामिंग ब्लॉक्स ऐड कर रहे हैं। तो सोनार जब हम सेंसर ऐड कर रहे हैं तो हमारे को ये एक प्रोग्रामिंग ब्लॉक मिल रहा है, जो कि जो हमारे पास पिन्स थी ट्रिगर, एको और हम डिस्टेंस किस यूनिट में मेजर करना चाहते हैं इसकी ऑप्शंस देता है। तो मैं यहाँ सेंटीमीटर्स चूज़ कर रहा हूँ। तो डिस्टेंस मेजर करने के लिए मैं वेरिएबल्स में जाके मेक अ वेरिएबल कह रहा हूँ और एक वेरिएबल क्रिएट कर रहा हूँ डिस्टेंस नाम का। हम कह रहे हैं कि forever set this variable called distance such that हमने अपने micro:bit में जो वायरिंग करी है वो हमने करी है कि हमारा जो ट्रिगर है वो पिन नंबर वन पर है। तो हम कह रहे हैं पिन ट्रिग और हम यहाँ पिन असाइन कर रहे हैं कि वो है पिन वन और एको को हमने डाला था पिन टू पर। तो अभी तक हमने प्रोग्राम में लिखा है कि forever set the variable called distance such that the trigger pin is connected at P1 and the echo pin of the sensor is connected at P2 और डिस्टेंस हम सेंटीमीटर में मेजर करेंगे। इसके बाद हम बेसिक में जाके कह रहे हैं शो नंबर और हम नंबर क्या देखना चाहते हैं, जो भी डिस्टेंस नाम के वेरिएबल की वैल्यू है सेंटीमीटर्स में हमारे को वो डिस्टेंस पता चलना चाहिए। यहाँ पर ये जो अभी सिमुलेटर है ये केवल एक आर्बिट्रेरी नंबर दिखा रहा है कि ये ऐसे काम करेगा। और उसके बाद हम एक छोटी सी पॉज डाल देते हैं ताकि हम उसको देख पाएँ, जो नंबर आए उसको ठीक से देख पाएँ। तो यहाँ पे मैं एक टू हंड्रेड मिली सेकेंड्स की पॉज डाल रहा हूँ। फिर मैं अब जो हमारा micro:bit है इसको यूएसबी केबल से अपने लैपटॉप से जॉइन से कनेक्ट कर रहा हूँ। मैंने अपना micro:bit कनेक्ट किया हुआ है, तो मैं यहाँ पर कह रहा हूँ कि download to this program to the micro:bit. ये हमारा प्रोग्राम ट्रांसफ़र हो गया micro:bit पे और अभी ये डिस्टेंस रीड कर रहा है 51 सेंटीमीटर्स और हम अपना ultrasonic sensor टेस्ट करके देख सकते हैं। तो मैं ये एक ऑब्जेक्ट ला रहा हूँ और इस ऑब्जेक्ट से इसके पास लाता हूँ, तो यह जो डिस्टेंस है ये कह रहा है कि the object is 2 centimetres away. और अगर मैं इस ऑब्जेक्ट को और पास लाता हूँ तो ये कह रहा है ऑब्जेक्ट इज़ 1 सेंटीमीटर अवे। और अगर मैं इसको दूर ले जा रहा हूँ तो ये अब कह रहा है कि ऑब्जेक्ट इज़ 5 सेंटीमीटर्स अवे या 4 सेंटीमीटर्स अवे, 5 सेंटीमीटर्स अवे। और अगर मैं ये ऑब्जेक्ट हटा रहा हूँ तो जो नेक्स्ट क्लोजेस्ट ऑब्जेक्ट है सामने, जो अभी कैमरा में आपको नज़र नहीं आ रहा है, वो कह रहा है कि ये 51 सेंटीमीटर्स अवे है। तो इस तरीके से हमने ultrasonic sensor को ब्रेडबोर्ड में लगा के एक सिंपल हमने सर्किट बनाया। ये वायर्स थोड़े कॉम्प्लिकेटेड लग रहे हैं, पर जैसा आपने देखा था ये बहुत सिंपल सा सर्किट है और एक बहुत छोटे से प्रोग्राम के साथ हम ये ultrasonic sensor जो है ये चला पा रहे हैं। तो नेक्स्ट स्टेप में हम इसमें एक एलईडी जोड़ते हैं जो लाइट अप होगी जब डिस्टेंस जो है वो लेस देन 5 सेंटीमीटर होगा। तो इसके लिए हम लॉजिक में जाके एक इफ देन एल्स का स्टेटमेंट ला रहे हैं। फिर हम लॉजिक में जाके एक हम यहाँ पे कंपैरिजन करना चाहते हैं और हम कह रहे हैं कि जो हमारा वेरिएबल है डिस्टेंस, अगर उसकी वैल्यू लेस देन 5 सेंटीमीटर हो तो एलईडी लाइट अप हो जाए। तो एलईडी लाइट अप करने के लिए हम एडवांस में जा रहे हैं और यहाँ पिन्स में हम कह रहे हैं कि डिजिटल राइट टू, हमने पिन 1 और पिन 2 यूज़ करी हुई है तो हम यहाँ पे पिन 0 कह रहे हैं और हम कह रहे हैं कि अगर डिस्टेंस जो है वो लेस देन 5 हो जाए तो पिन 1 की जो वैल्यू है वो कर देना 1।
तो ये पिन वन किसी भी पिन की जो जीपीआईओ हमारी पिन्स हैं उसमें ये ज़ीरो और वन, क्योंकि सारे कंप्यूटर्स बाइनरी पे बेस्ड हैं, तो जब हम इसकी वैल्यू ज़ीरो से वन कर रहे हैं तो ज़ीरो का मतलब है कि उस पिन में कोई करंट नहीं होगा और वन का मतलब है कि उस पिन में करंट मिलेगा। हम अपने प्रोग्राम में कह रहे हैं कि अगर हमारा जो ultrasonic sensor है वो मेजर करे कि distance has become less than five centimetre तो पिन ज़ीरो को करंट दे देना, और अगर वो डिस्टेंस मोर देन फाइव सेंटीमीटर है तो पिन ज़ीरो पे कोई करंट मत देना। तो जब हम पिन ज़ीरो पे करंट दे दे रहे हैं तब हम अगर उस पिन को हम किसी भी चीज़ से कनेक्ट करते हैं, हम यहाँ पर एक एलईडी से कनेक्ट करेंगे, तब वो पिन जो है, जो एलईडी है वो लाइट अप हो जाएगी जब भी डिस्टेंस जो है वो लेस देन फाइव सेंटीमीटर होगा। तो हम इस प्रोग्राम को अपने micro:bit में ट्रांसफ़र करते हैं और उसके बाद हम एक और ये केबल ले रहे हैं और हम इस केबल को पिन ज़ीरो से अटैच कर रहे हैं और पिन ज़ीरो से अटैच करने के बाद मैं यहाँ पर इसको F5 pin में यहाँ डाल रहा हूँ। फिर मैं एक एलईडी ले रहा हूँ और एलईडी में जो ये जो लंबी टांग है ये पॉजिटिव होती है और जो छोटी टांग है ये नेगेटिव होती है। तो मैं इस एलईडी को कनेक्ट कर रहा हूँ कि हमारा ये जो नेगेटिव था वो छोटी टांग मतलब ग्राउंड या नेगेटिव उसमें डाल रहा हूँ और बड़ी टांग जो है वो नंबर फाइव वाले स्लॉट में डाल रहा हूँ। तो अब हमारी जो एलईडी है वो कनेक्ट हो गई है और अगर अब हम अपना प्रोग्राम फिर से टेस्ट करते हैं तो हम एक ऑब्जेक्ट को पास ला रहे हैं और जैसे ही डिस्टेंस लेस देन फाइव है हमारी एलईडी लाइट अप हो जाती है। डिस्टेंस सेवन है तो पिन ज़ीरो पे करंट नहीं है, तो इसलिए सर्किट एलईडी का सर्किट कंप्लीट नहीं हो रहा है। और जैसे ही मैं ऑब्जेक्ट को पास ला रहा हूँ और वो फाइव से कम हो रहा है तो एलईडी लाइट अप हो जा रही है। हम अब फाइनल इसमें क्या ऐड कर रहे हैं कि एक alarm बजे, तो हम यहाँ पर म्यूज़िक में जाके कह रहे हैं कि प्ले मेलोडी, और मेलोडी कब बजाना, वही जब डिस्टेंस जो है वो लेस देन फाइव सेंटीमीटर हो। और यहाँ पर हम मेलोडी कुछ भी बना सकते हैं। तो अब हमारा ये जो प्रोग्राम है, अगर इसमें distance less than five ultrasonic sensor की रीडिंग के मुताबिक डिस्टेंस लेस देन फाइव होगा तो डिजिटल जो पिन ज़ीरो है उसमें हम वो ऑन हो जाएगी, उसमें करंट होगा और उससे हम एलईडी लाइट अप कर रहे हैं और साथ ही हम एक micro:bit में स्पीकर लगा के उसमें ये alarm टाइप की जो मेलोडी हमने बनाई है ये बजाएंगे।
तो ये प्रोग्राम हम फिर से अपने micro:bit में ट्रांसफ़र कर रहे हैं और इसके बाद हम जो मेरे पास micro:bit है ये वर्जन वन वाला micro:bit है, तो इसमें ऑन बोर्ड स्पीकर नहीं है, इसलिए मैं एक ये डिफरेंट स्पीकर जो है वो इसमें अटैच कर रहा हूँ। तो इस स्पीकर में हमारे पास तीन पिन है, एक तीन वोल्ट की सप्लाई हमें देनी है ग्राउंड, और एक ये डेटा की पिन है। मैं यहाँ पर कहीं पर भी अगर पॉजिटिव में डालूँगा तो हमारे को तीन वोल्ट की सप्लाई मिल जाएगी और ग्राउंड को मैं ये वर्टिकल जो ग्राउंड की लाइन है यहाँ कहीं भी डालूँगा तो हमें वहाँ पे ये हमारा स्पीकर ग्राउंड से कनेक्ट हो गया और ये स्पीकर की लाइट जल गई है। और उसके बाद मैं जो डेटा का जो हमारी थर्ड पिन है उसको मैं पिन जो हमारी पिन ज़ीरो है उसी से कनेक्ट कर रहा हूँ। फिर हम अपने ये जो हमने बनाया है इसको टेस्ट करके देख सकते हैं। तो पहले हमने ये टेस्ट किया कि ये फाइव सेंटीमीटर दूर कह रहा है और हमारा प्रोग्राम है कि लेस देन फाइव होना चाहिए, तो हम लेस देन फाइव करते हैं। तो जैसे ही हम लेस देन फाइव कर रहे हैं हमारा जो alarm है वो भी बज रहा है और जो हमारी लाइट है वो भी जल रही है। तो इस प्रोजेक्ट से आप एक car reversing का जो alarm है वो बना सकते हैं यूजिंग अ ultrasonic sensor, एक स्पीकर और एलईडी लगा के। आई होप आपको ये प्रोजेक्ट पसंद आया।